आयुर्वेट समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चेनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो आम तोर पर कड़ी पत्ते का इस्तमाल भारत के दक्षन प्रांत में ज्यादा होता है लेकिन अब भारत के लगवग हर प्रांत में इसका इस्तमाल शुरू हो गया है आपने कभी सोचा है क्यों क्यों क्योंकि इसके अंगिनत फाइदे हैं और ये अंगिनत बिमारियो देख लीजिए अपने खाने में कड़ी पत्ते को शामिल कीजिए इसे ब्लड शोगर कंट्रोल रहेगा और रोजाना खाली पेट कड़ी पत्ता खाईए आपको बहुत फायदा मिलेगा एनीमिया से बचाता है कड़ी पत्ता आईरन और फॉलिक एसिड का श्रोत होता है आईरन की कमी सिर्फ शरीर में आईरन ने होने पर ही नहीं होती बलकि शरीर के आईरन को सोख न पाने के कारण भी होती है इसके अलाबा फॉलिक एसेड आईरन को सोकने में भी मदद करता है कड़ी पत्ता इन दोनों कामों को करके एनीमिया को दूर करता है टिप देख लिजी आज की अगर आपको एनीमिया हुआ है तो रोज खाली पेट एक खजूर और दो कड़ी पत्ता नियमे तरूप से खाईए आपको एनीमिया में बहुत फायदा मिलेगा अगर आपका लीवर शती ग्रस्त है तो उसको भी ठीक करता है अगर आप बहुत शराब पीते हैं और इसके कारण आपके लीवर को नुपसान पहुच रहा है तो आप अपने खाने में कड़ी पत्ते को शामिल करना ना भूलिए शरीर में केमफेरॉल के कारण जो ऑक्सीडेटिव, स्ट्रेस और टॉक्सिन्स बनते हैं वे लीवर को शती पहुचाते हैं उससे दोस्तों कड़ी पत्ता आपको बचाएगा अगर आप कड़ी पत्ते का सेवन करते हैं तो उसमें जो बिटामिन A और बिटामिन C होता है वे लीवर को अच्छी तरह से काम करने में मदद करता है दोस्तो कड़ी पत्ता आपको हिर्दे समंदी बिमारियों से रक्षा करेगा शायद आपको जानकर आशर होगा कि ये बलड में से कॉलेस्टरोल को कम करने में एहम भूमिका आदा करता है यह बलड में good cholesterol की मात्रा को बढ़ा कर फिर्दे समंदी रोगों और enteroclorosis से रक्षा करता है दोस्तो यह आपकी हजम शक्ती को भी बढ़ाएगा कड़ी पत्ते का कामिंटिव या बातहर गुन ऐसीडिटी या बदहजमी होने से रोकता है आयरुवेद में माना जाता है कि कड़ी पत्ते में जो lexative का गुन होता है वे पेट में अमा और दोशा के लेवल को संतुलित करके पेट को शान्त रखने में सहता करता है दोस्तो यह दस्त के लक्षणों में आराम देता है कड़ी पत्ते में जो mild lextrip का गुण होता है वे दस्त से रहात दिलाने का कारे करता है क्योंकि इसमें anti-vacterial और anti-inflammatory गुणों के कारण ये पेट की गड़वडी को जल्दी शांत करने में कारगर होता है कड़ी पत्ता शरीर से तीनों दोशों को संतुलित करके पेट के पित्त दोश को भी जड़ से खत्म कर देता है आज की टिप देखिये दस्तोने पर भी कड़े पत्ते को क्रश करके बटर मिल्क के साथ दिन में दो से तीन वार लें आपको रहात मिलेगी दोस्तों ये कैंसर पेशेंट के लिए बहुत अच्छा माना जाता है एक अध्यन के मुताबिक कड़ी पत्ते में तनी शमता होती है गवे कीमो थेरेपी और रेडियो थेरेपी किसे जो शती आपके शरीर को पहुंचती है उससे आपकी रक्षा करता है ये क्रोमोजोमस और बॉन मेरो को किसी भी प्रकार की शती से सुरक्षित रखने के साथ साथ सरीर में फ्री रेडिकल्स के उद्वब को रुखता है इसी प्रकार कड़ी पत्ता शरीर को कैंसर से रक्षा करने में मदद करता है चाती और ना के कंजेशन से राहत दिलाता है अगर आप खांसी, साइनस या बलगम के कारण परिशान है तो कड़ी पत्ते को अपने डाइट में शामिल कीजिए और इस कष्ट से आप निजात पा सकते हैं कड़ी पत्ते में जो बिटामिन सी, एंटी इंफिलिमेंटरी और एंटी ऑक्सिडेंट के गुण होते हैं वो आपके बलगम को जमने नहीं देते हैं आज की टिप देखिए कंजेशन से राहत दिलाने के लिए एक छोटा चमच पाउडर किया हुआ कड़ी पत्ते में को हमेशा के लिए खत्म कर देती है इसके लिए आप कड़ी पत्ता खाएं या स्केल्प पर इसको लगाएं टिप देख लीजिए बालों को मुझबूत करने या रूसी से लड़ने के लिए कड़ी पत्ते का जूस 100 ml नारियल के तेल में मिला कर तेल को गरम करें जब तक की वो काला ना हो जाए इसके बाद आपने स्केल्प पर लगाएं तो जान गए न दोस्तो आप तो कड़ी पत्ते को नहीं फैगेंगे न तो आज से ही खाना शुरू कीजिए और आपने शरीर को बनाईए स्वस्तो और निरोग दोस्तो आईरुवेज समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताएगा इन उसके वेद्यों की राय के मताविक होते हैं जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिए आईरुवेज समाधान तो गया इरुवेज समाधान है हरोग का निदान